आज मैं आपको Amazon Flex जो कुछी दिन पहले Amazon का एक नया प्रोग्रम लॉंच होआ है इंडिया में इसके बारे में complete details दोंगा और मैं दावे के साथ बाता सकता हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई भी और वीडियो देखने के जरूत नहीं कि इसमें complete A to Z details है तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना कोई बक्त गबाए तो Amazon Flex प्रोग्रम आकर क्या है Amazon Flex प्रोग्रम दूसरे कंट्री में पहले से ही मौझूत है लेकिन अब इंडिया में भी कुछ दिन पहले launch हुआ है तो जिन लोगों के पास कुछ खाली बक थे और वो कुछ पैसे कमाना चाता है तो Amazon Flex उनके लिए एक बढ़िया प्रोग्रम है तो देखते हैं कि Amazon Flex प्रोग्रम के requirement क्या है मतलब इस प्रोग्रम में जॉइन होने के लिए आपको क्या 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 किस किन की चीजों की जरूरत है तो पहली और सबसे important जो requirement है वह आपको एक two wheeler होना चाहिए मतलब एक bike, scooter, कुछ भी होना चाहिए और इसके साथ driving license होना चाह चाहिए registration certificate, insurance and pollution certificate, pen card ये सब कुछ होना चाहिए जब आपके पास ये सब हो जाएगा तो Amazon की तरफ से आपका background चेक होगा मतलब आपका कोई criminal record या दूसरे कोई record है या नहीं जब आप इस checking में पास हो जाएंगे तो दिखा जाएगा कि आपके पास एक smartphone है या नहीं जिसमें at list android 6.0 और उसके उपर का version होगा और 2GB RAM होगा और उसमें SIM card जिसमें active voice and data connectivity होगा और GPS connectivity तो होने ही चाहिए अगर आप इन सब में पास हो जाए तो आप Amazon Flex program में join कर सकते हैं तो Amazon Flex program में join करने के लिए मैं आपको यहां पर एक पर लिंक दे रहा हूँ इस लिंक को आपको अपने mobile app से open करना होगा जैसे आप करेंगे तो आपके सारे जो data है आप आप Amazon Flex program में enter कर दीजे और अगर आप इस program के लिए eligible निकले तो आप इस program में join कर सकेंगे तो इस program के hidden rules स जैसे अगर delivery करने के बाग कोई accident हो जाता है मतलब आपके साथ कोई accident हो जाता है तो पांच लाक रुपे तक आपको insurance मिलेंगे लेकिन delivery करने के बाग अगर आपके जो वेहिके लिए उसके साथ कुछ कुछ नुक्षान हो जाए तो कोई भी insurance coverage नहीं मिलेगा मतलब इस program में join ह होने से पहले आपके पास एक active insurance को होना बहुत ही ज़रूरी है अगर आप बूसना चाहेंगे कि delivery करने के लिए क्या कोई special dress code है नहीं amazon में delivery करने के लिए कोई dress code नहीं होगा आपका अगला question ऐसा हो सकता है कि आप parcel कहां से accept करें आपके जो amazon flex program होगा उसमें एक calendar होगा जब भी आपको free buck मिले तो वहाँ पर टिक दीजिएगा हतलब amazon flex app को पता चलेगा कि इन इन बक्त पर आपका free time है तो आपको amazon कुछ parcel delivery करने का offer भीजेंगे जब आप उस offer को accept करेंगे तो वो date lock हो जाएगा और उन date पर आप वो parcel उन parcel को amazon के representative के पार्स से ले सकते और उसे delivery कर सकते अगर ऐसा हो जाए कि आपने कोई parcel ले जाने का वादा किया है लेकिन आप किसी कार्ण के लिए उस parcel को नहीं ले जा सकते तो parcel delivery time के 45 minute पहले आपको उस app पे ऐसे inform करना होगा कि आप आज available नहीं है तो वो parcel delivery किसी और को करना होगा आपको कोई problem नहीं होगा तो आप जो एक का government के रूल अनुशार आपको 1% government को tax देना होगा मतलब अगर आप हपते में 1000 रुपए कमाते तो bank account में transfer होगा 990 रुपए मतलब 10 रुपए government tax में जाएगा मुझे उमीदे कि मैंने amazon flex program के बारे में सारे जरूरी जानकरे आपको दे दिया है अगर आपको इसके बारे में और सारे सवालों के जबाब आज का वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत दने बाद उमीदे आपको यह वीडियो बहुत पसंद आया होगा और इससे कुछ आपको सिखने मिला होगा अगर वीडियो आज आपको पसंद आया है तो इसे like और share करना मत बूलेगा अगर